यत्र पूज्यन्ते नार्यस्तु रमन्ते तत्र देवता, जहाँ पर नारियों की पूजा होती है वहाँ देवता निवास करते हैं। इस स्लोगन को साकार किया है हमारी विभिन्न सरकारों ने। मुख्यमंत्री महिला सम्मान निधि योजना जो प्रत्येक महिला को खाते में एक हज़ार रुपये प्रदान करती है। पर मंथ प्रत्येक महिला को एक हज़ार रुपये दिया जाता है। विभिन्न राज्यों में विभिन्न नामों से ये योजना चल रही है। अभी तत्काल में दिल्ली की वित्त मंत्री ने ये घोषणा किया, दिल्ली का जो बजट पास हुआ उसमें कई हज़ार करोड़ रुपए से इस योजना को चालू करने की बात की गई है, जिसकी पहली किस्त सितंबर में आएगी, यानी दो हज़ार चौबीस के सितंबर में आएगी। तो क्या है ये योजना और कौन-कौन इस योजना में पात्र है, यही हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। देखिए, दिल्ली के ये मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल और ये वित्त मंत्री हैं। इन्होंने जो घोषणा करी कि मैं प्रत्येक आ, महिला को जो अठारह वर्ष से उम्र जिसकी ज़्यादा है उसको एक हज़ार रुपये दूंगी। तो ये क्या है, इसकी क्या शर्तें हैं, ये हम देखते हैं। उम्र अठारह साल से अधिक होनी चाहिए, यानी उस महिला को इस योजना के तहत लाभ मिलेगा जिसकी उम्र अठारह वर्ष हो चुकी है, अठारह वर्ष से अधिक उम्र की महिला हो। इसके साथ महिलाओं को आयकर की श्रेणी में नहीं आना चाहिए, यानी कोई महिला ऐसी ना हो जो उद्यमी हो, पैसा कमा रही हो और इनकम टैक्स दे रही हो, यानी आयकर की श्रेणी में वो न आती हो, यानी इतना कमा रही हो कि वो बहुत ही कम हो उसकी इनकम, आयकर की श्रेणी में वो ना हो। इसके साथ साथ सरकारी नौकरी वालों को नहीं मिलेगा फायदा, यानी जो भी महिला सरकारी नौकरी करती है उसको भी इस योजना से बाहर रखा गया है। सरकारी पेंशन वालों को भी नहीं मिलेगा लाभ, कोई भी महिला जो रिटायर हो गई है, सरकारी पेंशन पा रही है, उसको भी लाभ नहीं मिलेगा। ये आवेदन के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा, दी गई जानकारी सही है इस संबंध में शपथ पत्र देना होगा। इसके लिए दिल्ली का स्थायी निवासी होना जरूरी है। ये जो वर्तमान में जो लेटेस्ट योजना जिसकी घोषणा अभी दिल्ली की वित्त मंत्री ने किया है, इसमें निश्चित तौर पे पात्रता ये है कि वो दिल्ली की निवासी हो, महिला अस्थायी निवासी हो। इसके लिए उसका आधार कार्ड और मतदाता कार्ड भी होना अनिवार्य है। तो ये पात्रता होनी चाहिए, अठारह वर्ष से अधिक, आयकर की श्रेणी में न आती हो। ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर ऐसा है, इस पात्रता को कोई भी पूरा करता है तो वो महिला पात्र है इस योजना के लाभ के लिए। एक हज़ार रुपये प्रति माह खाता में भेजा जाएगा और पहली किस्त इसकी सितंबर में चालू होगी। इसमें बताया गया है कि लगभग दिल्ली में दिल्ली में लगभग सड़सठ लाख महिलाएं हैं, सड़सठ लाख महिलाएं हैं जो मतदाता हैं, मतलब परिचय पत्र बना हुआ है मतदान का, यानी इतनी महिलाएं मत करती हैं, सड़सठ लाख। इन सड़सठ लाख में लगभग पैंतालीस लाख महिलाएं ऐसी हैं जो इस श्रेणी में आएंगी, जो भी पात्रता की बात की गई, यानी अठारह वर्ष से अधिक उम्र होगी, साथ में नौकरी नहीं कर रही होंगी, इनकम टैक्स रिटर्न नहीं भर रही होंगी, ये ये सारी पात्रता लगभग, यानी ये योजना पैंतालीस लाख महिलाओं को मिलेगा। तो इसकी पहली किस्त सितंबर में जारी होगी, ऐसी घोषणा अभी वहाँ के वित्त मंत्री ने किया। तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी चालू कर लीजिए, ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड करें वो आपके पास पहुँचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।